सन 1981 में भारत के झारखंड राज्य में जन्मे धोनी ने इसी राज्य के डीएवी जवाहर विद्या मंदिर स्कूल से अपनी शुरुआती शिक्षा हासिल की है। अपनी बारहवीं कक्षा की पढ़ाई करने के बाद इन्होंने सेंट ज़ेवियर कॉलेज में दाखिला लिया था, लेकिन क्रिकेट के लिए धोनी को अपनी पढ़ाई के साथ समझौता करना पड़ा और इन्होंने अपनी पढ़ाई को बीच में ही छोड़ दिया। धोनी की जिंदगी में प्रियंका झा नामक एक लड़की हुआ करती थी, जो कि धोनी की गर्लफ्रेंड थी। लेकिन साल 2002 में प्रियंका की मृत्यु हो गई थी, जिसके कारण धोनी की ये लव स्टोरी अधूरी रह गई थी। धोनी की जिंदगी के इस हिस्से के बारे में लोगों को उनके जीवन पर बनी फिल्म के जरिए पता चला। धोनी ने 4 जुलाई 2010 को साक्षी से विवाह किया। यह एक लव मैरिज थी। कहा जाता है कि ये दोनों एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे, लेकिन जब साक्षी छोटी थी तभी इनके पिता देहरादून शिफ्ट हो गए थे, जिसके कारण साक्षी को अपना स्कूल बीच में ही छोड़ना पड़ा। इन्हें साल 1999 में पहली बार रणजी ट्रॉफी खेलने का मौका मिला था और यह पहला रणजी ट्रॉफी मैच बिहार राज्य की तरफ से असम क्रिकेट टीम के विरुद्ध खेला गया था। इस मैच की दूसरी पारी में धोनी ने नाबाद अड़सठ रन बनाए थे, जबकि इस ट्रॉफी के इस सत्र में इन्होंने कुल पाँच मैचों में दो सौ तिरासी रन अपने नाम किए थे। इस ट्रॉफी के बाद धोनी ने अन्य और भी घरेलू मैच खेले थे। धोनी के बेहतरीन प्रदर्शन के बावजूद भी इनका चयन ईस्ट जोन सेलेक्टर द्वारा नहीं किया गया था, जिसके कारण धोनी ने खेल से दूरी बना ली और साल 2001 में कोलकाता राज्य में रेलवे विभाग में बतौर टिकट कलेक्टर के रूप में कार्य करना शुरू कर दिया। लेकिन धोनी का मन इस नौकरी में नहीं लगा और इन्होंने तीन साल के अंदर ही इस नौकरी को छोड़ दिया और फिर से अपने क्रिकेट करियर पर ध्यान देना शुरू कर दिया। साल 2001 में धोनी का चयन दिलीप ट्रॉफी के लिए हो गया, लेकिन धोनी को उनके चयन की जानकारी सही समय पर मिल नहीं पाई, जिसके कारण धोनी इस ट्रॉफी में हिस्सा नहीं ले पाए। साल 2003 में धोनी को जमशेदपुर में प्रतिभा संसाधन विकास विंग के हुए मैच में खेलते हुए बंगाल के पूर्व कप्तान प्रकाश पोद्दार ने देखा था, जिसके बाद उन्होंने धोनी के खेल की जानकारी राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी को दी और इस तरह से धोनी का चयन बिहार अंडर माइनस उन्नीस टीम में हो गया था। धोनी ने साल 2003-2004 के देवधर ट्रॉफी के टूर्नामेंट में भी हिस्सा लिया था और धोनी पूर्वी जोन टीम का हिस्सा थे। देवधर ट्रॉफी का ये सीजन इनकी टीम द्वारा जीता गया था और धोनी ने इस सीजन में कुल चार मैच खेले थे, जिनमें इन्होंने 244 रन बनाए थे। साल 2004 में धोनी का चयन इंडिया ए टीम में कर लिया गया था। इंडिया ए टीम की ओर से धोनी ने अपना पहला मैच बतौर विकेट कीपर के तौर खेलते हुए जिम्बाब्वे टीम के विरुद्ध काफी अच्छा प्रदर्शन किया था। तीन देशों के बीच केन्या ए, भारत ए और पाकिस्तान एक हुई श्रृंखला में भी धोनी ने दमदार प्रदर्शन किया और पाकिस्तान एक टीम के विरुद्ध खेले गए मैच में अपने अर्धशतक की मदद से धोनी ने भारतीय टीम को मैच जिताया।
धोनी ने साल 2014 में अपना करियर का अंतिम टेस्ट मैच ऑस्ट्रेलिया टीम के विरुद्ध खेला था। अपने इस अंतिम टेस्ट मैच में इन्होंने कुल 35 रन बनाए थे। ये मैच खत्म होने के बाद धोनी ने टेस्ट मैच से संन्यास लेने की जानकारी मीडिया के साथ साझा की थी और इस तरह से ये धोनी के जीवन का आखिर टेस्ट मैच बन गया था।